हाय एवरीवन, बस कुछ ही दिनों में अपना CMA Inter का एग्जाम शुरू होने वाला है एंड I am sure तुम लोग बहुत मेहनत से रिवाइज कर रहे हो, जितना बेस्ट पॉसिबल मैनर में तुम अपना टाइम यूज करना जानते हो, तुम सब कर रहे हो। एफर्ट्स के मामले में 10 आउट ऑफ 10। तो बस उसी तुम्हारे एफर्ट्स को थोड़ा सा फाइन ट्यून करने के लिए एक स्ट्रैटेजी मैं यहाँ तुम्हारे सामने लेकर आया हूँ फॉर अपना पेपर नंबर 7 टैक्सेशन। स्पेशली अगर टैक्स को लास्ट डे रिवाइज, लास्ट, uh, के समय में रिवाइज करने का बात किया जाए तो कहीं ना कहीं चैलेंज फेस होता है, क्योंकि सिलेबस है इतना बड़ा, टाइम है इतना कम और रिवाइज करने को क्वांटिटी इतना सारा, तो वो कहीं ना कहीं चैलेंज फेस होता है स्पेशली फॉर टैक्सेशन पेपर। तो बस वो कम से कम टाइम को क्या बेस्ट पॉसिबल मैनर में यूज कर सके, बस ये स्ट्रैटेजी है तुम्हारे लिए। ज्यादा टाइम नहीं लेने वाला, 5 मिनट्स मैक्सिमम। बस इसको एक बार ध्यान से सुन लेना। जब लास्ट डे रिवाइज करना अपने को 100 मार्क्स का पेपर 7 टैक्सेशन, तो उसमें तुम इस समय लास्ट डे पे you have to focus on 50 marks of IDT. Income tax पे अभी हेड्स ऑफ इनकम पे बहुत ज्यादा डीप फोकस मत डालना, छोटे छोटे चैप्टर्स को फोकस करना, TDS, return filing, residential status, set off carry forward, clubbing, ये सारे चैप्टर्स को फोकस करना, जिससे छोटे छोटे 4-6 नंबर के क्वेश्चंस आते हैं, मार्क्स स्कोरिंग वहां पे, वहां पे आपको मार्क्स उठाना है। उसके बाद जीएसटी का जो 50 मार्क्स है, 40 जीएसटी एंड 10 Customs, 50 मार्क्स का जो अपना आईडीटी वाला पोर्शन है उसको फोकस करना है। वो क्वांटिटी कम है और आपको 50 नंबर दे के भी चला जाएगा। सिलेबस कम है बट 50 मार्क्स दे के चला जाएगा। करना कैसे is the question. तो ये आपको पीडीएफ यहां दिख रहा है, यही पीडीएफ है जो मैंने मैराथन में यूज किया है और एग्जैक्ट वही मार्किंग्स के साथ। तो किस तरह से अपने क्विक रिवीजन कर सकते हैं, ये 50 नंबर आईडीटी का टारगेट होगा डेढ़ दिन, डेढ़ दिन का समय में ये 50 नंबर अपने रिवाइज कर सकते हैं। कैसे, ध्यान से सुनना, तुम लेके बैठ जाना ये वाला पीडीएफ, कैसे लेना मैं सब बता दूंगा, बस 2 मिनट का टाइम दे दो। ये पीडीएफ है of GST book, marked book, markings के साथ अपना पीडीएफ अपलोडेड, अपलोड कर दे रहा हूं मैं, तुम एक्सेस कर सकते हो। कैसे सुनना बता रहा हूं सब, पहले कैसे करना है वो देखो। तो ये पीडीएफ GST book का एक डिवाइस लेना, 2 डिवाइसेस लेके बैठना है तुमको, एक मोबाइल फोन, दूसरा mobile phone, laptop, iPad, mobile phone, जो लेना ले लेना। एक फोन में मैराथन वीडियो चला लेना, सब चीज तुमको इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मैराथन वीडियो चला लेना एक मोबाइल फोन में और ईयरफोन्स में डाल लेना, ईयरफोन्स में उसको सुनना है, एकदम लाउड स्पीकर कुछ नहीं, ईयरफोन चलाना, मैराथन चलना चाहिए। एंड सामने दूसरे डिवाइस में तुम्हारे पास बुक होना चाहिए। If you have the physical book, classes किया हुआ है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। इनकेस नहीं भी है तुम्हारे पास तो ये पीडीएफ ऑफ जो पीडीएफ हमने मैराथन में यूज किया है मार्किंग्स के साथ, वो मैं अपलोड कर दे रहा हूं, you can access it. ये दोनों लेकर बैठना है, 8 से 9 घंटे का अपना पूरा जीएसटी का मैराथन है, 1 फुल डे सुबह से लेकर रात तुमको देना है और ये मैराथन को तुमको पूरा स्टार्ट से एंड तक देख लेना है, गोइंग थ्रू that book. अब कैसे करना है इज द क्वेश्चन. मैराथन चालू कर लो चैप्टर बाय चैप्टर।
शुरू से लेके लास्ट तक तुमको बस एकदम लाइन से लाइन से चलते जाना है। कैसे स्टार्ट किया फर्स्ट चैप्टर से, मैराथन अपने सुन रहे हैं, बहुत ज्यादा फास्ट मत करना, 1.2, 1.25 मैक्सिमम चले जाना, यूट्यूब पे 1.25 वो स्पीड को सिलेक्ट कर लेना, कान में लगाते हुए चलना और सिर्फ सुनना नहीं है, डबल काम करना है, सुनते हुए बोलते हुए चलना है, बोलना सारे पॉइंट्स को बोलना, अगर गुड्स है तो गुड्स का डेफिनेशन को साथ साथ में बोलते हुए चलना है। शायद 100% याद नहीं आ रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं है, 100% अगर नहीं भी याद आ रहा है तो देख के सारे मार्किंग्स तुम्हारे सामने है, वही चीज अपने मैराथन में बोल रहे हैं, तो आपको मार्किंग्स को देख के बोलते हुए चलना है एंड देन आप सुन भी रहे हो बोल भी रहे हो, सुन भी रहे हो बोल भी रहे हो, तो यहाँ पे डबल काम हो रहा है, कम टाइम में आप बहुत ज्यादा रिवाइज कर पाओगे इस चीज से। तो ये आपको इस तरीके से अपना आईडीटी का एक दिन देना है रिविजन करने में, खाली रिविजन करने से काम भी नहीं बनेगा। सेकेंड डे, ये फुल डे आप देना, 40 मार्क्स का अपने को जीएसटी बहुत अच्छी तरीके से रिवाइज करना है, वन फुल डे देके। अगर आपका लेट से 3/4 ऑफ द डे में हो गया, बहुत बढ़िया बात, वेरी नाइस। सेकेंड डे उठते ही आपको क्या करना है, मेरा एक सेकेंड मैराथन वीडियो है फॉर क्वेश्चंस, नीचे ही आपको सारा मिल जाएगा। सेकेंड मैराथन वीडियो है फॉर क्वेश्चंस, लगभग 45 क्वेश्चंस है आपके past year questions for CMA inter, exclusively CMA inter के लिए लास्ट 45 क्वेश्चंस का पीडीएफ बना हुआ है, वो सब आपको मिल जाएगा, वो आपको रेफर करना है। 1 से लेके 45 फटाफट फटाफट क्वेश्चंस को सॉल्व करना, लिखने का टाइम नहीं है, पीडीएफ लेना, सुनना, सुन के बोलते हुए चलना। अगर कोई टिपिकल क्वेश्चन तुमको लगा वहां पे वीडियो को पॉज करके सॉल्व कर लेना खुद से। इसमें आपको देना है लगभग 4 टू 5 आवर्स, 5 आवर्स इसको दे देना, ये काम हो जाएगा। थर्ड, ये हो गया अपना 40 मार्क्स। थर्ड अपने चले जाएंगे Customs का 10 मार्क्स में, वो नीचे ही आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा एक 3 घंटे का मैराथन वीडियो मिलेगा, 3 घंटे का मैराथन, वो आपके 10 मार्क्स के Customs को पूरा बहुत अच्छी तरीके से सिक्योर कर जाएगा। इनफैक्ट जो लास्ट टर्म का आपका क्वेश्चन आया था अपने पेपर में, 8 नंबर का जो क्वेश्चन आया था असेसिबल वैल्यू निकालने का, वो सेम क्वेश्चन हमने मैराथन में डिस्कस किया भी था। तो शायद ऐसा भी हो सकता है कि आपको उस पीडीएफ से ही जितना क्वेश्चन हमने वहां सॉल्व कर रखा है उसी से क्वेश्चन उठ के आ जाए। तो बस ये आपका इस तरीके से आपको जीएसटी को कवर करना है, अपना 50 मार्क्स का इनडायरेक्ट टैक्स को कवर करना है for your last day quick revision. 1.5 दिन का टारगेट इस तरीके से प्रोसेस करना है। रहा बात एमसीक्यूज का, एमसीक्यू जब आप मैराथन देख रहे होगे वो, वो अपने आप एमसीक्यू का प्रेप कर, करवा देगा आपको, तो एमसीक्यूज को लेके अलग से टेंशन मत लेना, वो उसी में कवर हो जाएगा। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन ये है, भाई ये सब मिलना कहाँ से, कैसे मिलेगा? तो नीचे आपको 2 टेलीग्राम चैनल्स मिल जाएंगे। एक Telegram Channel आपको मिलेगा CMA Inter बोल के, वो ज्वाइन कर लेना, वहां अपने सीएमए का सारा Discussion, सारा अपडेट्स आपको उस Telegram Channel पे मिल जाता है, वो आपको ज्वाइन, वो आप ज्वाइन कर लेना, उसमें आपको सारे लिंक्स वगैरह टाइम टू टाइम शेयर कर, कर किए जाते हैं। सेकेंड आपको एक Telegram Channel मिलेगा।
Mayank Saraf dash C A C M A inter करके। ये चैनल आप ज्वाइन कर लेना। ये चैनल में आपको ये GST book का पीडीएफ पूरा का पूरा मार्क्ड पीडीएफ अपलोडेड मिल जाएगा, जो हम एग्जैक्टली जो हम मैराथन में रेफर कर रहे हैं। साथ में बाकी दो पीडीएफ जो जीएसटी क्वेश्चंस का है, Customs वाला जो पीडीएफ है, वो सब भी मैं इसी में अटैच कर दूंगा, वो सब आपको इस चैनल पे मिल जाएगा। तो ये दोनों चैनल्स आप ज्वाइन कर लेना, आपको सारे जीएसटी रिलेटेड रिसोर्सेज मिल जाएंगे which will help you in your last day revision for your exam. बहुत अच्छी तरीके से रिवाइज करना, जैसा तुम कर रहे हो बिल्कुल वैसा, और कहीं पे भी तुम अटक रहे हो, कहीं पे भी कोई डाउट आ रहा है, you know how to reach out. अगर आपके पास मेरा नंबर है, नंबर पे मैसेज कर दो, इंस्टाग्राम पे रीच आउट कर लो, या अगर नहीं है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स में मैसेज कर दो, I will reply to all your messages. Thank you so much, all the best. बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाई करना और एग्जाम्स अच्छे जाएंगे।